दोस्तों आज मैं आपको सर्सों खेट पर लाया हूँ यह देख सकते हैं सर्सों का खेट है इसमें जो है इसमें देखिये फूल है इसमें इसमें जो है दोस्तों हम आज इंसेक्टिसाइड और फंगीसाइड का जो है इस्प्रे करवाएंगे ताकि कोई भी इंसेक्ट जो है और इसे इंसेक्ट जो है फसल को हमाई नुक्सान ना पहुंचाए पाए और हमें उचित पैदाबार मिल सके इस फ़सल से मैं आपको बताऊंगा कौन कौन सी दबाई हम इस्तिमाल कर रहे हैं यह आप देख सकते हैं यह आप देख सकते हैं एगरी फोर्ट जो है कमफी फोर्ट एगरी फोर्ट कंपनी की एक कॉमभी फोर्ट है यह जो दबाई है यह आप देख सकते हैं इसमें कारवंडा जाइम है 12% और मैंनों को जैब है 36% WP यह जो है सिस्टमेक कॉंटेक्ट फंगिसाइड है यह अपना काम करती है धीर धीर करेगी देख सकते हैं प्रैकिंग यह बहुत सांदार है लेकिन मैं प्रैकिंग से क्या मतलब किसान आदमी है मैं अब आपको इसकी कंवर्शिसंट बताओगा कि इसमें क्या क्या है इसमें कर्वेंडा जाइम है टेक है और इसमें मैनों को जैब टेक है और सोडियम साइल्ट , अलगाइल सल्फोनेट मेश्वनेट है सोडियम 160 apple兒 अलकनी स्वनेट है कैलोईन है और इसे जो हैं अब दोनों को मिक्स करके पानी में जो है इसका इस्प्रे करा रहे हैं देख सकती है यह तो हो गई फंगी साइड हुआ यह देखिए आप कमपनी देखे एग्री फोर्ट की जो है कॉंबी फोर्ट कॉंबी फोर्ट है जो यह देख सकते हैं यह जो है टॉर्पिट प्रो करके जो है इन्सेक्टिसाइड है यह टॉर्पिट प्रो करके है इन्सेक्टिसाइड यह 500 ml की पैकिंग में है यह देख सकते हैं आप 500 ml की पैकिंग में है यह यह सर्सों में करा रहे हैं थाया मेथाक्सन है को पॉलीमेर ऑफ ब्यूटेनॉल है गलाइकसरीन है और इसमें जो है बेंजी सथाइजोल है मुनेजोडाई है पॉली थाइलीन है गलाइकोल है और इसमें बहुत सी चीजें है जेख सकते हैं यह यह टॉपिट प्रो है यह जो है मुखिता रूप से सरसों में जैसे तेला माहू या सफेद मक्हिया का अगर कोई भी किसी तरीकर के कीड़े का अगर आपके प्रभाव है फसल पर तो यह उसके लिए विश्यस लाबकारी है यह टॉपिट प्रो इंसेक्टिसाइड है जो जैसे माहू अगर आपके ल नहीं देखे है अमारा फसल देखिले दीजे आप सरसों की अचापड़ा एं कि अ किक्टिसाइड है यह देख लिजिए आपलोग दोनों इस्प्रे कर रहे हैं सर्सों के खेत में देखिया क्या से करें हुआ हे आप अ अ